Success Campus, आपकी सफलता हमारा संकल्प। गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, हर दिन की तरह आज भी मैं कुछ नए और ताज़ा Current Affairs के साथ हाजिर हूँ। आज भी मेरे पास कुछ बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस हैं और वो क्वेश्चंस क्या है तो जल्दी से देख लेते हैं। बढ़ते हैं हमारे पहले क्वेश्चन की तरफ। लोकतंत्र का अंतर्राष्ट्रीय दिवस विश्व स्तर पर किस तिथि को मनाया जाता है? International Day of Democracy is observed globally on which date? हमारे ऑप्शंस हैं seventeenth September, sixteenth September, thirteenth September, fifteenth September. हमारा आंसर है फिफ्टींथ September. विश्व स्तर पर हर साल पंद्रह September को लोकतंत्र का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है। लोकतंत्र का यह अंतर्राष्ट्रीय दिवस दुनिया में लोकतंत्र की स्थिति की समीक्षा करने का अवसर देता है। लोकतंत्र एक लक्ष्य के रूप में एक प्रक्रिया है और केवल अंतर्राष्ट्रीय समुदाय, राष्ट्रीय शासक निकाय, नागरिक समाज और व्यक्तियों की ओर से पूरी भागीदारी और समर्थन के साथ लोकतंत्र के आदर्श को हर किसी के लिए आसान, हर जगह आनंदमयी जीवन बनाया जा सके। इस दिवस को दो हज़ार सात में संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा लोकतंत्र के प्रचार और समेकन के लिए समर्पित राष्ट्रीय कार्यक्रमों को मजबूत करने के लिए एक प्रस्ताव के माध्यम से घोषित किया गया था। दो हज़ार आठ में पहली बार यह दिन मनाया गया था। अगला सवाल, एम पी में गृह प्रवेशम स्कीम को किसने संबोधित किया? Who addressed the Griha Pravesham scheme in Madhya Pradesh? हमारे ऑप्शंस हैं अमित शाह, नरेंद्र मोदी, रमेश पोखरियाल, सोनिया गांधी। हमारा आंसर है नरेंद्र मोदी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से मध्य प्रदेश में गृह प्रवेश कार्यक्रम को संबोधित किया। इस कार्यक्रम में एक लाख पचहत्तर हजार परिवारों को प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण यानी P M A Y G के अंतर्गत निर्मित पक्के घर सौंपे गए। इसके अलावा पीएम मोदी ने मध्य प्रदेश में P M A Y G के तहत धार, सिंगरौली और ग्वालियर के लाभार्थियों के साथ बातचीत भी की। P M A Y G के अंतर्गत एक घर बनाने में लगभग एक सौ पच्चीस दिन का समय लगता है, लेकिन कोरोना दौरान यह काम लगभग पैंतालीस से साठ दिनों में पूरा किया गया, जो कि अपने आप में एक रिकॉर्ड है।
प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण क्या है? प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण, जिसे पहले इंदिरा आवास योजना के नाम से जाना जाता था, भारत सरकार द्वारा ग्रामीण आवास के लिए चलाई जा रही एक योजना है। यह सामाजिक कल्याण कार्यक्रम वर्ष दो हज़ार बाईस तक सभी के लिए घर योजना के उद्देश्य को पूरा करने के लिए शुरू किया गया था। P M A Y G योजना का मुख्य उद्देश्य कुछ बुनियादी सुविधाओं के साथ पक्के घर प्रदान करना है। यह योजना उन लोगों के लिए है जिनके पास घर नहीं है और जिन्हें कच्चे घरों या ऐसे घरों में रहना पड़ रहा है जो गंभीर रूप से क्षतिग्रस्त है। वर्तमान में P M A Y G योजना के तहत बनाए जाने वाले घरों का न्यूनतम आकार बीस वर्ग मीटर से बढ़कर पच्चीस वर्ग मीटर कर दिया गया है। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान और राज्यपाल है आनंदीबेन पटेल। अगला सवाल, सिटी ग्रुप की पहली महिला सी ई ओ कौन बनी? Who became the first female C E O of Citigroup? हमारे ऑप्शंस है John Lucas, Emily Anderson, Emily White, Jane Fraser. हमारा आंसर है जेन फ्रेजर। सिटी ग्रुप ने जेन फ्रेजर को अपना नया मुख्य कार्यकारी अधिकारी चुना है। वो इस प्रमुख वैश्विक बैंक की पहली महिला सी ई ओ होंगी। वह माइकल कॉर्बेट का स्थान लेंगी, जो फरवरी दो हज़ार इक्कीस में सेवानिवृत्त हो रहे हैं। फ्रेजर वित्तीय उद्योग में एक उभरती हुई महिला है जिन्होंने निवेश बैंकिंग, धन प्रबंधन, संकटग्रस्त वर्कआउट और लैटिन अमेरिका में रणनीति का विस्तार जैसे अहम मुद्दों पर कार्य किया है। सिटी ग्रुप का मुख्यालय न्यूयॉर्क, संयुक्त राज्य में स्थित है। सिटी ग्रुप की स्थापना आठ अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठानवे को हुई थी। अगला सवाल, किस राज्य सरकार ने स्वच्छता कर्मचारियों के लिए गरिमा की शुरुआत की? Which state government launched Garima scheme for sanitization workers? हमारे ऑप्शंस है झारखंड, उड़ीसा, मध्य प्रदेश, तमिलनाडु। हमारा आंसर है उड़ीसा। उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक द्वारा गरिमा नामक एक नई योजना शुरू की है, जिसका उद्देश्य राज्य में कोर स्वच्छता कर्मियों की आर्थिक सुरक्षा और सामाजिक प्रतिष्ठा सुनिश्चित करना है। उड़ीसा के आवास और शहरी विकास विभाग ने इस योजना के कार्यान्वयन के लिए तकनीकी सहायता प्रदान करने के लिए not for profit संगठन अर्बन मैनेजमेंट सेंटर के साथ एक समझौता किया है।
गरिमा योजना के तहत लगभग बीस हजार कोर स्वच्छता कर्मियों और उनके परिवारों के साथ लगभग एक लाख आबादी की योजना का लाभ मिलेगा। गरिमा योजना राज्य आवास और शहरी विकास विभाग द्वारा ओडिशा के सभी एक सौ चौदह शहरी स्थानीय निकायों में लागू की जाएगी। प्रारंभ में राज्य सरकार ने योजना के लिए पचास करोड़ रुपए के कोष कोष का आवंटन किया है। स्वच्छता कर्मचारियों के काम के घंटे प्रतिदिन छह घंटे तक सीमित रहेंगे। कोर स्वच्छता कार्यकर्ता और उनके परिवार के सदस्य स्वास्थ्य बीमा योजना के तहत नियमित स्वास्थ्य जांच, आवास, शैक्षिक सहायता, गतिशीलता समर्थन और मोबाइल समर्थन के साथ कवर किए जाएंगे। उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर। उड़ीसा के राज्यपाल है गणेशी लाल। अगला सवाल, विश्व बैंक के कार्यकारी निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Who has been appointed as Executive Director of World Bank? हमारे ऑप्शंस हैं अमित नंदा, रोहित मिश्रा, आनंदी पटेल, राजेश खुल्लर। हमारा आंसर है राजेश खुल्लर। उन्नीस सौ अठासी बैच के आई ए एस अधिकारी राजेश खुल्लर को वाशिंगटन डी सी स्थित विश्व बैंक का कार्यकारी निदेशक यानी एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर नियुक्त किया गया है। मंत्रिमंडल की नियुक्ति समिति ने राजेश खुल्लर को पदभार ग्रहण करने की तारीख से तीन साल के कार्यकाल या उनके पद से मुक्त होने की तारीख यानी तेईस अगस्त दो हज़ार तेईस तक की मंजूरी दे दी है। खुल्लर वर्तमान में मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर के प्रधान सचिव के रूप में तैनात है। वह नवंबर के पहले सप्ताह में विश्व बैंक में शामिल होंगे। खुल्लर कार्यकारी निदेशक के तौर पर विश्व बैंक में भारत, बांग्लादेश, भूटान और श्रीलंका का प्रतिनिधित्व करेंगे। विश्व बैंक समूह में पच्चीस कार्यकारी निदेशक शामिल हैं, जो प्रत्येक देश या देशों के निर्वाचन क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करते हैं, या तो पद पर नियुक्त किए जाते हैं अथवा चुने जाते हैं। विश्व बैंक के अध्यक्ष हैं डेविड मलपास। इसका मुख्यालय संयुक्त राज्य अमेरिका के वाशिंगटन डी सी में है। इसकी स्थापना जुलाई उन्नीस सौ चौवालीस को हुई थी। अगला सवाल, ए डी बी के कार्यकारी निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Who has been appointed as the Executive Director of A D B? हमारे ऑप्शंस हैं शुभम प्रसाद सिंह, आलोक मिश्रा, अनुराग सिन्हा, समीर कुमार खरे। हमारा आंसर है समीर कुमार खरे।
कैबिनेट की नियुक्ति समिति ने समीर कुमार खरे को एशियाई विकास बैंक यानी ए डी बी मनीला के नए कार्यकारी निदेशक के रूप में नियुक्त करने की मंजूरी दे दी है। खरे उन्नीस सौ नवासी बैच के भारतीय प्रशासनिक सेवा यानी कि आई ए एस असम कैडर के अधिकारी हैं। वह वर्तमान में वित्त मंत्रालय के तहत आर्थिक मामलों के विभाग में अतिरिक्त सचिव के रूप में सेवारत है। उन्हें तीन वर्ष के कार्यकाल के लिए पद प्रभारी के नियुक्ति की तारीख से या अगले आदेशों तक जो भी पहले हो के लिए नियुक्त किया गया है। एशियाई विकास बैंक के अध्यक्ष हैं मात्सुगु अस्कावा। इसका मुख्यालय मांडलुंग फिलीपींस में है और इसकी स्थापना उन्नीस दिसंबर उन्नीस सौ छियासठ को हुई थी। अगला सवाल, संयुक्त राष्ट्र के ई सी ओ एस ओ सी का सदस्य कौन सा देश बना है? Which country became member of U N's E C O S O C? हमारे ऑप्शंस है भारत, जापान, अर्जेंटीना, अफगानिस्तान। हमारा आंसर है भारत। भारत को आर्थिक और सामाजिक परिषद या इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल यानी ई सी ओ एस ओ सी के महिलाओं की स्थिति पर काम करने वाले निकाय United Nations Commission on State of Women का सदस्य चुना गया है। भारत चार साल यानी दो हज़ार इक्कीस से पच्चीस तक महिलाओं की स्थिति पर काम करने वाले संयुक्त राष्ट्र का आयोग का सदस्य होगा। आयोग में इस सीट को हासिल करने के लिए भारत, चाइना और अफगानिस्तान के बीच मुकाबला था। इस मुकाबले में भारत और अफगानिस्तान को चौवन में से अधिकतर सदस्यों के साथ मिला, जबकि चाइना आधा रास्ता भी नहीं कर पाया। ई सी ओ एस ओ सी के बारे में आर्थिक और सामाजिक परिषद सतत विकास के तीन आयामों आर्थिक, सामाजिक और पर्यावरण को आगे बढ़ाने के लिए संयुक्त राष्ट्र प्रणाली का प्रमुख अंग है। यह बहस और नवोन्मेषी विचार को बढ़ावा देने, आगे के तरीकों पर काम समेकित करने और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सहमत लक्ष्यों को प्राप्त करने के प्रयासों के समन्वयन का केंद्रीय मंच है। यह संयुक्त राष्ट्र के प्रमुख सम्मेलनों और शिखर सम्मेलनों के लिए भी जिम्मेदार है। ई सी ओ एस ओ सी की स्थापना उन्नीस सौ पैंतालीस में हुई थी। इसके अध्यक्ष हैं मुनीर अकरम और इसका मुख्यालय न्यूयॉर्क संयुक्त राज्य अमेरिका में है। अगला सवाल, My life in design नामक पुस्तक के लेखक कौन है? Who is the author of the book titled My Life in Design? हमारे ऑप्शंस हैं मनीष मल्होत्रा, कोको चैनल, गौरी खान, रितु बेरी। हमारा आंसर है गौरी खान। इंटीरियर डिजाइनर गौरी खान ने my life in design शीर्षक अपनी पहली बुक लिखी है, जिसे पेंगुइन रैंडम हाउस इंडिया द्वारा दो हज़ार इक्कीस में प्रकाशित किया जाएगा। यह एक कॉफ़ी टेबल बुक है जिसमें गौरी ने एक डिजाइनर के रूप में अपनी यात्रा के बारे में लिखा है। इस पुस्तक में उनकी आंतरिक डिजाइन परियोजना और घर परिवार की कुछ अनदेखी तस्वीरें शामिल है। वो अपने डिजाइन और शैली के बारे में भी बात करेंगी। पुस्तक विशेष रूप से नए डिजाइनरों या उन लोगों को मार्गदर्शन करने वाली विशेष चित्रों और सूचनाओं के साथ बहुत ही आकर्षक होगी जो आमतौर पर डिजाइन की कला में रुचि रखते हैं। अगला सवाल, राज्यसभा के उपाध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? Who has been elected as deputy chairman of Rajya Sabha? हमारे ऑप्शंस हैं हरिंदर सिंह, राममोहन रेड्डी, अशोक गोराई, हरिवंश नारायण सिंह। हमारा आंसर है हरिवंश नारायण सिंह। जनता दल के सांसद हरिवंश नारायण सिंह को पुनः राज्यसभा का उपसभापति चुना गया है। उन्होंने उच्च सदन में ध्वनि मत से जीत हासिल की। हरिवंश को राज्यसभा का उपसभापति चुने जाने का प्रस्ताव भाजपा अध्यक्ष जे पी नड्डा द्वारा सदन में रखा गया था। हरिवंश नारायण सिंह पहली बार आठ अगस्त दो हज़ार अठारह को राज्यसभा के उपसभापति चुने गए थे। राज्यसभा सदस्य के रूप में उनके कार्यकाल अप्रैल दो हज़ार बीस में समाप्त हो गया था। राज्यसभा के सभापति हैं M Venkaiah Naidu. Now let's check some Jharkhand current affairs. हाल ही में झारखंड में किसे ट्रैवलर्स चॉइस विनर अवार्ड दो हज़ार बीस मिला है? हमारे ऑप्शंस हैं Kaveri restaurant, Punjab the Dhaba, Bombay sweets, Monalisa restaurant. हमारा आंसर है कावेरी रेस्टोरेंट। ट्रिप एडवाइजर की ओर से झारखंड की राजधानी रांची में स्थित कावेरी रेस्टोरेंट को ट्रैवलर्स चॉइस विनर अवार्ड दो हज़ार बीस मिला है। हर साल अलग अलग ट्रैवलर के रिव्यू और रेटिंग के आधार पर यह अवार्ड दिया जाता है। अगला सवाल, झारखंड के किस संस्थान द्वारा मिसाइल के लिए एंटीना का निर्माण किया जाएगा? हमारे ऑप्शंस है B I T Mesra, I I T I S M Dhanbad, केंद्रीय विश्वविद्यालय, झारखंड टेक्निकल यूनिवर्सिटी। हमारा आंसर है I I T I S M Dhanbad. I I T I S M Dhanbad द्वारा मिसाइल के लिए एंटीना का निर्माण करेगी। इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग विभाग के एसोसिएट प्रोफेसर रवि कुमार गंगवार और प्रोफेसर आर के चौधरी की टीम को महत्वपूर्ण जिम्मेदारी दी गई है। इसरो और फाइव जी नेटवर्क एंटीना के बाद अब I I T I S M Dhanbad में मिसाइल के लिए एंटीना बनेगा। इसके लिए Defence Research and Development Organisation यानी डी आर डी ओ ने संस्थान गोकुल के इकसठ लाख का एक प्रोजेक्ट सौंपा है। अगला सवाल, हाल ही में प्रधानमंत्री द्वारा आयोजित नई शिक्षा नीति पर आयोजित शिक्षक पर्व कार्यक्रम में झारखंड में किसे शामिल किया गया है? हमारे ऑप्शंस है अमन सिंह, सुखप्रीत कौर, डॉक्टर आरती मिंज, डॉक्टर नीतीश नाथ। हमारा आंसर है सुखप्रीत कौर। अगला सवाल, झारखंड सरकार ने कोरोना जांच की रिपोर्ट की जानकारी के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया है? हमारे ऑप्शंस है Aarogya Setu app, Covid nineteen report app, Arogya Jharkhand app, corona help app. हमारा आंसर है आरोग्य झारखंड ऐप। कोरोना जांच की रिपोर्ट मिलने में आ रही परेशानी को देखते हुए झारखंड सरकार के स्वास्थ्य विभाग द्वारा आरोग्य झारखंड ऐप बनवाया गया है। अब इस ऐप में मोबाइल नंबर और टेस्ट की तिथि डालते ही जांच रिपोर्ट मिल जाएगी। इस ऐप को एंड्रॉयड मोबाइल के प्ले स्टोर में डाउनलोड कर सकते हैं। आज का आखिरी सवाल, झारखंड में किसे पहली बार कौशल आचार्य अवार्ड दो हज़ार बीस से सम्मानित किया गया है? हमारे ऑप्शंस है रश्मिता प्रधान, अनीता रानी, मीनू पांडे, किशोर गुप्ता। हमारा आंसर है रश्मिता प्रधान। झारखंड के युवाओं को उच्च स्तरीय एवं गुणवत्तापूर्ण कौशल प्रशिक्षण देने के लिए गम्हरिया सरायकेला खरसावां की कौशल प्रशिक्षक रश्मिता प्रधान को कौशल आचार्य अवार्ड दो हज़ार बीस से सम्मानित किया गया है। कौशल विकास एवं उद्यमशीलता मंत्री महेंद्र नाथ पांडे द्वारा उन्हें ऑनलाइन अवार्ड से सम्मानित किया है।
कौशल आचार्य अवार्ड की शुरुआत कौशल विकास एवं उद्यमिता मंत्रालय ने वर्ष दो हज़ार उन्नीस में की थी। इस वर्ष द्वितीय समारोह सम्मान समारोह के अवसर पर देश भर के इक्यावन कौशल प्रशिक्षकों को यह अवार्ड दिया गया है। झारखंड की ओर से पहली बार किसी कौशल प्रशिक्षक ने इस अवार्ड को पाने में सफलता प्राप्त की है। आज का टी वाई एस का क्वेश्चन, पहला हिंदी दिवस कौन से साल में मनाया गया था? I repeat, पहला हिंदी दिवस कौन से साल में मनाया गया था? आपके ऑप्शंस हैं अठारह सौ तिरेपन, अठारह सौ चौवन, उन्नीस सौ चौवन, उन्नीस सौ तिरेपन। इसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। अब कल का टी वाई एस का आंसर। कल का क्वेश्चन था, Piggery mission has been launched in Meghalaya with an outlay of how much crore? इसका आंसर है दो सौ नौ करोड़ रुपीस। आज का Current Affairs यहीं खत्म होता है। कल फिर मिलते हैं कुछ नए और ताज़े Current Affairs के साथ। Current Affairs के पीडीएफ फाइल आपको हमारे वेबसाइट और Telegram चैनल पर मिल जाएंगे, जिसके लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं। Bye bye and take care.